नमस्ते दोस्तों, आशा करती हूँ कि आप सब मज़े में हैं। मैं दिविजा आज आपके सामने चंदा मामा की एक बहुत ही खूबसूरत कहानी लेकर प्रस्तुत हूँ। कहानी का नाम है कौवों का स्नेह। तो शुरू करें। एक गांव में सारंग नाम का एक लड़का रहा करता था। छुटपन में ही उसकी माँ गुजर गई थी। उसकी उम्र दस वर्ष की थी कि उसका पिता अंधा हो गया। वे बड़े गरीब थे। सारंग मेहनत मशक्क़त करने जाता, जो कुछ कमाता उसे खरीद कर रोटियां बनाकर पिता को खिलाता, खुद खाता और जो बचता कौवों को दे देता। सारंग के वे कौवे ही दोस्त थे। उन कौवों पर वह जान देता था। रोज भोजन के समय वह अपने घर के बाहर बैठ जाता और दीवार पर बैठे कौवों को प्यार से देखता। खुद पेट भर भी ना खाता और उनको अपना खाना बचा कर खिलाता था। एक दिन सारंग ने जितनी रोटियां बनाई थी उसका पिता ही खा गया था। ना सारंग के लिए एक टुकड़ा बचा, ना कौवों के लिए ही। उसे इस बात की चिंता ना थी कि उसके लिए रोटी नहीं बची थी, पर उसे दुख इस बात का था कि अपने कौवों के लिए वह कुछ भी ना दे पाया। जब वह बाहर आया तो दीवार पर कौवों की पंक्ति बैठी थी। उसे देखते ही सारंग दुखी हो उठा। उसने उन कौवों से कहा, क्या किया जाए, आज तुम्हारे लिए खाना नहीं है। और कौवे भी इस तरह का का करके उड़ गए जैसे उसकी बात समझ रहे हो। थोड़ी देर बाद एक कौवा अपने चोंच में कुछ लाया और उसे सारंग के सामने फेंक कर चला गया। सारंग ने जब झुककर देखा तो वह चकित रह गया। वह राजा की मुद्रिका की तरह थी। वह घबराता घबराता अंदर गया। पिताजी, इसे कौवों ने लाकर डाल दिया है। यह देखने में राजा की मुद्रिका मालूम होती है। क्या किया जाए? उसने पिता से पूछा। पिता ने घबराकर कहा, राजा की मुद्रिका को एक क्षण भी पास नहीं रखना चाहिए। यह बड़ा अपराध है। तुम राजधानी तक कैसे जा सकोगे? तुम इस गांव के कोतवाल को इसे दे दो और उससे कह दो कि वह इसे राजा तक पहुंचा दे। सारंग कोतवाल के पास गया। राजमुद्रिका उसे देखकर उसने यह भी बताया कि वह उसे कैसे मिली थी।
राजमुद्रिका को चुरा लिया गया है और राजा की आज्ञा है कि वह जिसके पास मिले उसे पकड़ लिया जाए। इसीलिए तुम्हें पकड़कर मुझे राजा के पास ले जाना होगा, कोतवाल ने कहा। कोतवाल ने दो सिपाहियों को बुलाया और सारंग के हाथ रस्सी से बंधवा दिए। तुम इसे लेकर राजधानी के ओर चलते चलो। मैं जरा दिन ढलने पर घोड़े पर सवार होकर आऊँगा और तुमसे आ मिलूँगा। वे अभी आधे रास्ते में थे कि सूरज ठीक सर पर चढ़ आया। सिपाही एक तालाब के पास रुके। जो कुछ खाने वे साथ ले आए थे उन्होंने खाया। तालाब से ठंडी ठंडी बयार आ रही थी। वे उस बयार में आराम से सो गए। इतने में कहीं से कौवों का झुंड आया। दो तीन कौवे सारंग के पास आए। उसके हाथों पर बंधी रस्सियों को खींच दिया। उसके बंधन खोल दिए और जिस तरह चुपचाप आए थे उसी तरह चुपचाप चले गए। सारंग ने पहले तो घर के ओर चला जाना चाहा, पर उसे लगा कि उससे कोई फायदा नहीं होगा। वह सड़क छोड़कर पगडंडी से राजधानी पहुँचा। सीधे वह राजमहल में राजा के दर्शन के लिए गया। सारंग ने राजा के सामने साष्टांग किया और उससे साफ साफ कह दिया कि एक कौवे ने लाकर उसे मुद्रिका दी थी और उसने उसे कोतवाल को दिया था, जिसने उसे गिरफ्तार कर लिया था, पर कौवों ने उसे छुड़ा दिया था। राजा ने सब सुनकर कहा, कौवों ने जितनी तुम्हारी मदद की है उसका सवा हिस्सा भी लगता है आदमियों ने नहीं किया है। कहकर उसने अपने खजाने में से सौ मोहरें मंगवाकर सारंग को दिलाई। सारंग ने खुशी से आँसू बहाए। राजा से विदा लेकर वो जा रहा था कि राजा ने उसे रोककर पूछा, पर इतना धन लेकर कैसे जाओगे? जरा ठहरो, मैं कोतवाल को ही तुम्हारा अंगरक्षक बनाकर भेजूँगा। इतने में कोतवाल और दो सैनिक वहाँ पहुँचे। कोतवाल राजा की आज्ञा पर राजा के पास आया और नमस्कार करके उसने निवेदन किया, महाराज, मुद्रिका तो मिल गई है, पर चोर भाग गया है। उसे जल्द ही पकड़ कर। वह अभी कह ही रहा था कि सारंग को वह देखकर वह हक्का बक्का रह गया। लगता है तुम में कुछ भी ज्ञान नहीं है। मुद्रिका लाकर देने के लिए लड़के को इससे पहले ही इनाम मिल चुका है। इस लड़के को सुरक्षित घर तक पहुँचाने की जिम्मेदारी तुम पर है। कौन चोर नहीं है और चोर है?
अगर तुम यह नहीं जान सकते तो तुम कोतवाल होने लायक नहीं हो। फिर भी इस बार तुम्हें माफ़ कर देता हूँ, जाओ, राजा ने कहा। राजा के दिए हुए पैसों से सारंग ने एक छोटा घर खरीद लिया और कुछ भूमि भी खरीद ली और अपने पिता के साथ आराम से रहने लगा। उसकी कहानी जल्द ही सबको मालूम हो गई और लोग उसके घर को कौवा घर कहने लगे। उस पर हमेशा कौवे रहा करते थे और हर रोज़ उन्हें खूब खाना दिया जाता था। मुझे तो ये कहानी बहुत अच्छी लगी। कहानी छोटी है पर इसमें सीखने लायक बहुत कुछ है। जैसे कि जानवरों से स्नेह करना, प्रेम करना बहुत ही पुण्य का काम है। और दूसरी बात ये सीखने को मिली कि जिस काम को करने के इरादे पक्के हो, अच्छे हो, तो उस काम का अंजाम बुरा नहीं हो सकता। तीसरी बात मुझे ये सीखने मिली कि किसी को गलत ठहराने से पहले सौ बार सोचना बहुत ही मुख्य है। और आखिरी बात मुझे ये सीखने मिली कि सच्चाई की हमेशा जीत होती है। आशा करती हूँ कि आपको भी इस कहानी में बहुत कुछ सीखने मिला। फिर मिलूँगी एक नई कहानी के साथ, तब तक धन्यवाद।